किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों, भारत में पहला 2022 का करंट अफेयर क्वेश्चन है, तो वीडियो को जरा सा भी पोज मत कीजिएगा। इस वीडियो में मैं 80 से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला मैंने क्वेश्चन लिया है यहाँ पर, हाल ही में 100% हर घर जल किस राज्य को घोषित किया गया है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गुजरात। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। मैं क्वेश्चन को एक बार पढ़ के डायरेक्ट इसका आंसर बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव कौन सा है? राइट आंसर हमारा क्या है दोस्तों? मोढेरा। और ये कहाँ पर स्थित है? गुजरात में। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला राज्य पहला राज्य कौन सा है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गुजरात। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत किस राज्य का है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? केरल। ऑप्शन नंबर सी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, जन जनजातियों का विश्व कोष जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा है? उड़ीसा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, हर घर आर ओ जल वाला पहला गांव किस राज्य का है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Uttar Pradesh. Option number B को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल की पहली आदिवासी महिला एयर होस्टेड कौन बनी है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? Gopika Govinda. Option number D को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा भारतीय राज्य कौन सा बना है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? झारखंड। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। नेक्स्ट, देश में सबसे बड़ा रबड़ डैम कहाँ बना है? राइट आंसर क्या है दोस्तों? बिहार। ऑप्शन नंबर सी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय किस राज्य में खोला गया है? राइट आंसर क्या आ जाएगा? तेलंगाना। ऑप्शन नंबर डी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर क्या है? गोवा। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत कौन सा है?
I N S Vikrant. Option number A को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गूगल द्वारा यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला प्रथम शहर कौन सा है? औरंगाबाद। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपनी खुद की इंटरनेट सुविधा वाला राज्य पहला राज्य कौन सा है? केरल। ऑप्शन नंबर डी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? इसका आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, Draupadi Murmu. Option number B को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली बालिका पंचायत का गठन किस राज्य में किया गया है? गुजरात में किया गया है। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बन गया है? कोलकाता। ऑप्शन नंबर डी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला ग्रीनफील्ड अनाज आधारित एनाथॉल संयंत्र किस राज्य में है? राइट आंसर क्या आ जाएगा? बिहार। ऑप्शन नंबर डी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर कौन सा बन गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? आगरा। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला कौन जिला किस राज्य का है? झारखंड का है। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला अमृत सरोवर किस राज्य में स्थापित किया गया है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Uttar Pradesh. Option number D को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश कौन सा है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? इक्वाडोर। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, भारत का पहला कार्बन ट्यूट्रन पंचायत किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन नंबर सी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिजिटल प्रणाली से लैस बस सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली कागज रहित राज्य विधानसभा कौन सा है? नागालैंड। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला विश्व शांति केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? हरियाणा। ऑप्शन नंबर सी को आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम किस राज्य में है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गोवा। ऑप्शन नंबर डी को आपको इसमें याद रखना है। अगला question, Covid nineteen D N A vaccine लगाने वाला पहला देश कौन सा है? भारत। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा इंग्लू कैफू किस राज्य में स्थापित किया गया है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Jammu Kashmir. Option number C को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला जल मेट्रो परियोजना वाला शहर किस राज्य में है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? केरल आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला हेली हब किस राज्य में खोला गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हरियाणा। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित क्रियोजेनिक रॉकेट का नाम क्या है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Dhawan one. Option number A को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला डुअल मोड व्हीकल लॉन्च करने वाला देश कौन सा है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? जापान। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला सैनिटाइजिंग नैपकिन मुक्त गांव किस राज्य का है? केरल का है। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया गया? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत निर्मित पहली ओमिक्रॉन किट का क्या नाम है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ओमिस्योर। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला एलपीजी समक्ष और धूम्रपान मुक्त करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? Himachal Pradesh. Option number D को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स का नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? I C fifteen. Option number A को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला स्वदेशी सर्वर को लॉन्च किया गया है, क्या नाम है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? रुद्र। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन किस राज्य में लॉन्च की गई है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Uttar Pradesh. Option number D को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, उड़ीसा का पहला बाल विवाह मुक्त जिला कौन सा बन गया है? गंजाम। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भांग की खेती को वैध घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? Himachal Pradesh. Option number B को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, दालचीनी की खेती शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? Himachal Pradesh. Option number D को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट, भारत का पहला डुंगान संरक्षण रिजर्व किस राज्य में स्थापित किया गया है? तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? Himachal Pradesh. Option number C को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, साढ़े चार दिन का कार्य सप्ताह करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? यूएई। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैनिटाइज फोन से लैंस होने वाला पहला राज्य उद्यान कौन सा है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में खोला गया है? आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? केरल। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? तेलंगाना। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रख लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय कौन सा है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? केरल उच्च न्यायालय। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, हंड्रेड प्रतिशत पेपरलेस वाला पहला देश कौन सा बन गया है? दुबई। ऑप्शन नंबर बी को, ए को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कोरोना के नए वेरिएंट का पहला मामला किस देश में है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? दक्षिण अफ्रीका। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन में पहली मृत्यु किस देश में हुई है? ब्रिटेन। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट, भारत में O M I C R O N का पहला मामला किस राज्य में मिला? कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट, भारत का पहला वाटर प्लस शहर किस राज्य का है? तो आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? Madhya Pradesh. Option number B को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? लक्षद्वीप। ऑप्शन नंबर डी को आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? Uttar Pradesh, sorry Uttarakhand. Option number B को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला एरोमेट्रिक गार्डन किस राज्य में खोला गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली वन्य जीव डीएनए प्रयोगशाला किस राज्य में है? महाराष्ट्र में है। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर किस राज्य में है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गुजरात। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला ग्रेन अनाज एटीएम किस राज्य में खोला गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हरियाणा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। भारत की पहली शतरंज एकेडमी किस राज्य में खोली गई है? उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, इथेनॉल प्रमोशन नीति अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा है? बिहार। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली पॉड टैक्सी सेवा की शुरुआत कहाँ से हुई है? नोएडा से film city. Option number D को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? तेलंगाना। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, देश का पहला बाजरा अनुसंधान संस्थान किस राज्य में खोला गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? राजस्थान। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला चीनी संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र किस राज्य में खोला गया है? उत्तराखंड में। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहली जर्मन सुरंग किस राज्य में खोल रही है, खोली जा रही है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, पेपरलेस बजट पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Uttar Pradesh. Option number C को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए दोस्तों, किस भारतीय राज्य ने खुद को पहला रैबिट मुक्त राज्य घोषित किया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गोवा। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। आई होप दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर और अगर चैनल पे पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.